नमस्कार साथियों, स्वागत है आप सभी का एक बार फिर से अपने YouTube channel DC geography classes में। यदि चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए ताकि हर नई वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक आसानी से पहुंचती रहे। तो चलिए आज के सेशन की शुरुआत करते हैं हम लोग। और झारखंड पी जी टी में हम लोग कवर कर रहे थे अफ्रीका कॉन्टिनेंट को, अफ्रीका महाद्वीप को। तो आज के सेशन में हम लोग बात करने वाले हैं अफ्रीका महाद्वीप में जो जल विद्युत शक्ति है, उसका कल्चर है और इंडस्ट्री, उसके बाद हम लोग देखेंगे पॉपुलेशन यानी जनसंख्या को। तो ब्रीफ में हम लोग देखेंगे, ज़्यादा डीप में हम लोग को नहीं जाना है, बस हमारा क्वेश्चन पकड़ में आ जाना चाहिए। जो पीजीटी लेवल के जो क्वेश्चंस बनते हैं वो क्वेश्चंस हमारा पकड़ में आ जाना चाहिए, उस लेवल तक हम लोग देखेंगे, ज़्यादा डीप में हम लोग जाने की कोशिश नहीं करेंगे। तो अफ्रीका महाद्वीप को हम लोग देख रहे थे और उसी कड़ी में आज हम लोग बात करने वाले हैं अफ्रीका की विद्युत शक्ति की, यानी जो वाटर पावर है, जल विद्युत शक्ति है, उसके बारे में हम लोग आज बात करने वाले हैं। तो अगर बात करें हम लोग अफ्रीका महाद्वीप में विद्युत शक्ति के उत्पादन की, तो विश्व में, ठीक है, पूरे विश्व में जितने भी कंट्रीज हैं या कॉन्टिनेंट हैं, पूरे विश्व के कॉन्टिनेंट में से जो अफ्रीका कॉन्टिनेंट है, अफ्रीका महाद्वीप है, ये उन महाद्वीपों में से है जहां विद्युत शक्ति उत्पादन सबसे अधिक किया जा सकता है, संभावना सर्वाधिक है। ठीक है, यहाँ के संभावित जल विद्युत संसाधन सारे विश्व का, यानी पूरे विश्व में जितने भी ज्ञात हैं उन सारे ज्ञात जल विद्युत संसाधनों में अफ्रीका महाद्वीप का जो परसेंट है वो 28% है, 28% पूरे विश्व में। ठीक है, किंतु अभी तक उपलब्ध क्षमता का मात्र 2 से 5% ही उपयोग होता है। ठीक है, पूरे दुनिया में जितने कॉन्टिनेंट है, सारे कॉन्टिनेंट में अगर देखें तो अफ्रीका कॉन्टिनेंट में सर्वाधिक पॉसिबिलिटी है हाइड्रो इलेक्ट्रिक पावर की। ठीक है, अब पूरे विश्व में अफ्रीका महाद्वीप में ही क्यों विद्युत शक्ति उत्पादन की सर्वाधिक क्षमता है? तो चूंकि अफ्रीका महाद्वीप का अधिकांश जो भाग है, क्षेत्र है, वो पठारी क्षेत्र है। और आपको पता है कि जब भी कोई पठारी क्षेत्र होता है तो पठारी क्षेत्र से जब भी नदियां प्रवाहित होती हैं तो यहाँ काफ़ी अधिक मात्रा में जलप्रपात का निर्माण करती हैं। और जहाँ जलप्रपात का निर्माण हो जाता है उन क्षेत्रों में जो विद्युत शक्ति का उत्पादन का जो पॉसिबिलिटी है वो काफ़ी हद तक बढ़ जाती है। ठीक है, तो यही कारण है कि अफ्रीका महाद्वीप में पूरे ज्ञात जल विद्युत संसाधनों में 28% अफ्रीका महाद्वीप में पाया जाता है, लेकिन उसमें से 2 से 4%, 5% ही इसका यूज हो पा रहा है। ठीक है, इसके पीछे भी क्या रीज़न है, क्योंकि जो अफ्रीका कॉन्टिनेंट है वो काफ़ी पिछड़ा महाद्वीप है। इंडस्ट्री के दृष्टिकोण से देखें, औद्योगिक विकास के दृष्टिकोण से देखें तो ये काफ़ी पिछड़ा महाद्वीप है। इसके कारण यहाँ अभी 2 से 5% ही जो विद्युत शक्ति उत्पादन हो रहा है वो हो पाता है। ओके, अगर पूरे अफ्रीका में देखें तो दक्षिण अफ्रीकी संघ, जिम्बाब्वे तथा मिस्र में 8 से 20% तक उपयोग किया जा चुका है। अगर पूरे अफ्रीका कॉन्टिनेंट में देखेंगे तो उसमें सबसे अधिक जो विद्युत शक्ति का जो उत्पादन किया जा चुका है वो दक्षिण अफ्रीका में, जिम्बाब्वे में और मिस्र में। और यही ऐसे क्षेत्र हैं जो थोड़ा बहुत डेवलप है, विकसित है अफ्रीका में। अगर हम मिस्र में जल विद्युत उत्पादन की बात करें तो कुल विद्युत उत्पादन का 90% मिस्र में है। ठीक है, मिस्र में जल विद्युत उत्पादन कुल विद्युत उत्पादन का 90% है। यानी अगर हम पूरे विद्युत उत्पादन की बात करें मिस्र में 100% है, तो उस 100% में 90% जो विद्युत का उत्पादन होता है वो जल विद्युत से होता है। आप अंदाज़ा लगा सकते हैं कि मिस्र में मान लिया जाए कि 100% विद्युत का उत्पादन किया जाता है अलग-अलग सोर्सेज से, इसमें 90% जल विद्युत से उत्पादन किया जाता है। ठीक है, नाइजीरिया में जल विद्युत तथा ताप विद्युत का तेजी से विस्तार हो रहा है। अभी अगर हम अफ्रीका महाद्वीप में देखें तो नाइजीरिया एकमात्र ऐसा कंट्री है जहां जल विद्युत और ताप विद्युत का विकास जो है काफ़ी तीव्र गति से हो रहा है, रैपिडली। ओके, अब हम बात करते हैं ब्लू नील पर सोनार बांध और श्वेत नील पर ओवन बांध स्थित है। जब हम नील नदी को देखे थे तो उसमें हम देखे थे कि ब्लू नील और श्वेत नील यानी वाइट नील और ब्लू नील मिलकर ही नील नदी का निर्माण करती है, और जहाँ ब्लू नील और श्वेत नील मिलती है वो जगह का नाम खार्तूम है, और यही खार्तूम के पास ब्लू नील और वाइट नील मिलकर गरीरा द्वाब का निर्माण करती है। ओके, तो याद रखिएगा आपके एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से काफ़ी इंपॉर्टेंट है कि जो सोनार बांध है वो किस नदी पर है, तो ब्लू नील पर, और जो ओवन बांध है वो है श्वेत नील पर। ओके, ये रहा आपके सामने ब्लू नील पर सोनार बांध और श्वेत नील पर ओवन बांध। काफ़ी बड़े बांध है और विश्व के बड़े बांधों में इन बांधों की गिनती होती है। ठीक है, तो ये काफ़ी बड़े पैमाने पर निर्मित किया गया है इस बांध को। अब हम बात करते हैं उद्योग की, अफ्रीका महाद्वीप में उद्योग की। तो औद्योगिक दृष्टि से देखें तो अफ्रीका महाद्वीप अन्य महाद्वीपों की तुलना में काफ़ी पिछड़ा हुआ है या काफ़ी कम विकसित है। ऐसा क्यों? आखिर अन्य महाद्वीपों की तुलना में उद्योग के दृष्टिकोण से अफ्रीका महाद्वीप क्यों पिछड़ा है? तो मैंने आपको पहले ही बताया था, क्योंकि अफ्रीका महाद्वीप में जो आयरन इंडस्ट्री है वो काफ़ी कम विकसित हुए हैं। कोयला का जो उत्पादन होता है काफ़ी कम पैमाने पे होता है, पूरे अफ्रीका महाद्वीप में दक्षिण अफ्रीका में होता है, ठीक है। तो जो उद्योग, जो औद्योगिक विकास के लिए जो सबसे इम्पॉर्टेंट चीज़ होती है वो कोयला है और आयरन है। तो कोयला और आयरन अफ्रीका महाद्वीप में बहुत कम ही पाया जाता है, जिसके कारण यहाँ उद्योगों का विकास नहीं हो पाया है, ठीक है। यहाँ सिर्फ दक्षिण अफ्रीका ऐसा देश है जहाँ औद्योगिक विकास हो रहा है। और दक्षिण अफ्रीका में इसलिए भी क्योंकि यहाँ कोयला पर्याप्त मात्रा में पाया जाता है और थोड़ा बहुत आयरन भी, तो ये अपना डेवलप्ड मतलब डेवलपमेंट खुद ही कर रहा है दक्षिण अफ्रीका कोयला और आयरन से। अगर कुछ इम्पोर्टेंट इंडस्ट्री को देखें तो अफ्रीका महाद्वीप में मिस्र में भी पाया जाता है और नाइजीरिया में। तो हम कुल मिलाकर यह कह सकते हैं कि दक्षिण अफ्रीका, मिस्र और नाइजीरिया ये तीन देश ऐसे हैं जो अफ्रीका महाद्वीप में औद्योगिक विकास में अपनी भूमिका निभा रहे हैं, महत्वपूर्ण भूमिका निभा रहे हैं। ओके, नेक्स्ट हम बात करेंगे संस्कृति की, ठीक है, यानी कल्चर की। तो अफ्रीका विश्व का ऐसा महादेश है जहां लगभग सभी युगों का प्राचीनतम या नवीनतम संस्कृतियां मिल जाती हैं। प्राचीन से लेकर नवीन संस्कृतियों का विकास अगर कहीं पाया जाता है तो वो अफ्रीका महाद्वीप है, ठीक है। जो अफ्रीका महाद्वीप है यहाँ का एक धर्म है और वो धर्म क्या है? सर्वात्मवाद। सर्वात्मवाद का मतलब क्या होता है? जो प्रकृति प्रेम और पारस्परिक सद्भावना पर आधारित होता है, मतलब सबको साथ लेकर चलने वाला, ठीक है। अब यहाँ अफ्रीका महाद्वीप में अगर देखें तो बुशमैन जनजाति पाई जाती है, जो कि कालाहारी मरुस्थल में पाया जाता है, उसके आसपास के क्षेत्रों में। यही पिग्मी जनजाति भी पाई जाती है जो कांगो बेसिन में पाई जाती है। बद्दू जो सहारा मरुस्थल में और एशिया में अगर देखिएगा तो मिडिल ईस्ट में ये अरब, अरब के मरुस्थलीय क्षेत्रों में पाया जाता है। मसाई को देखें तो पूर्वी अफ्रीका में, ठीक है। यहाँ की मूल अफ्रीकी निवासी है कौन कौन? तो बुशमैन, पिग्मी, बद्दू और मसाई। अब मसाई के बारे में एक चीज़ और कहा जाता है कि ये जो मसाई जनजाति के लोग होते हैं, अब देख लीजिए ये जो सहारा का रीजन है, ठीक है, जो सहारा रीजन है, इस रीजन में आपको बद्दू जनजाति देखने को मिल जाएंगे। ओके, वहीं अगर आप कांगो बेसिन में देखिएगा तो यहाँ आपको पिग्मी जनजाति देखने को मिलेंगे। कालाहारी मरुस्थल में अगर देखिएगा तो यहाँ आपको बुशमैन देखने को मिल जाएंगे। और वहीं मसाई जनजाति आपको केनिया या पूर्वी अफ्रीका में, ज़्यादातर जो मसाई जनजाति है वो केन्या में पाई जाती है, लेकिन अफ्रीका के पूर्वी भाग में भी पाई जाती है, केन्या के आसपास के क्षेत्रों में। ओके, तो यहाँ एक चीज़ आपको काफ़ी इम्पोर्टेंट है समझने की चीज़ें हैं कि ये जो मसाई जनजाति है ये एक ऐसी जनजाति है जो जानवरों का खून पीती है। ठीक है, देखिएगा ये जो मसाई जनजाति है ये जानवरों का खून पीती है। क्यों? अगर आपको पता हो तो ज़रूर बताइएगा कि मसाई जनजाति पूरे दुनिया में एक ऐसी जनजाति है जो जानवरों का खून पीती है, तो ऐसा क्यों करती है? इसका कमेंट बॉक्स में आप ज़रूर बताइएगा, इसका कारण हम आगे ज़रूर बताएंगे। तो मसाई जनजाति देखिए ये है जो कि केन्या में पाए जाते हैं। अब होता क्या है एक्चुअल में कि अफ्रीका महाद्वीप में जो पोषक तत्व है, यानी जो लोगों को पोषक तत्व की जो नीड होती है वो नहीं मिल पाती है, तो उस पोषक तत्व की पूर्ति के लिए ये लोग क्या करते हैं, जानवरों का खून निकालते हैं। और जानवरों का खून कैसे निकालते हैं कि इसके गर्दन में थोड़ा सा काट देते हैं और काट कर पाइप लगा के ये सब खून इकट्ठा करते हैं और फिर उस खून को पी जाते हैं। और जो है जानवर को काटते हैं वहाँ फिर ये सुई धागा से इसको सील देते हैं, ठीक है, ताकि फिर अगली बार इससे खून निकाला जा सके और अपने जो शरीर का जो पोषक तत्व है उसकी पूर्ति की जा सके। तो जो मसाई जनजाति के लोग हैं ये अपने शारीरिक स्वास्थ्य को, यानी शरीर में जो न्यूट्रिएंट्स की आवश्यकता होती है वो इन्हें भोजन से नहीं मिल पाता है। तब ऐसी स्थिति में ये लोग जानवरों को आ, मतलब जानवर का खून को सेवन करते हैं ताकि इसकी जो नीड होती है, जो पौष्टिक तत्वों की आवश्यकता होती है इनके शरीर को, वो फुलफिल हो सके। ठीक है, तो होता क्या है कि अफ्रीका में जो मसाई जनजाति के लोग हैं इनके बारे में ऐसा माना जाता है कि जिस मसाई जनजाति के पास सबसे अधिक जानवर होंगे वो काफ़ी धनी माने जाते हैं। और दूसरा एक चलन आज भी है इन जनजातियों में कि जिस मसाई जनजाति के लोगों के पास सर्वाधिक परिवार के सदस्य होंगे, वो काफ़ी धनी माने जाते हैं। तो दो पैरामीटर इन लोगों ने अपना रखा है, जिसके पास ज़्यादा पशु हो और ज़्यादा परिवार के सदस्यों की संख्या हो, तो वो काफ़ी संपन्न परिवार माना जाता है मसाई जनजाति में। ओके, आई होप कि आपको ये क्लियर होगा। वहीं हम बात करते हैं इसके अतिरिक्त, ठीक है, भूमध्य सागरीय तट एवं सहारा मरुस्थल में सेमेंटिक, अब ध्यान दीजिएगा जो सेमेंटिक जनजाति है वो सहारा मरुस्थल में ही पाए जाते हैं। ये अरब नस्ल के लोग रहते हैं, जैसे बर्बर, तुरेग, ठीक है, अरब मुख्यवासी हैं यहाँ के। तो कौन-कौन है, जैसे बुशमैन हो गया, पिग्मी, बद्दू, ठीक है, मसाई। इसके अलावा सेमांटिक हो गया, बर्बर हो गया, तुरेग हो गया और अरब यहाँ के मूलवासी हैं अफ्रीका महाद्वीप के। ओके, तो ये जनजातियों को आपको ध्यान रखना है और आप देखिएगा कि एग्जाम में प्रश्न यहीं से फंसेगा आपका, ठीक है। कई, अ, कई बार तुरेग पूछा गया है तो ये भी इम्पोर्टेंट है, लेकिन नेट के एग्जाम में अगर आप देखेंगे तो बुशमैन, पिग्मी और मसाई कई बार रिपीट हुआ है, ठीक है। और जब हम प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन को जब लेकर आएंगे तब हम आपको उसमें बताएंगे कि कितने बार ये सब रिपीट हुए हैं। ओके, नेक्स्ट हम लोग देखते हैं जो तुरेग होते हैं यहाँ के जनजाति, ये चरवाहे होते हैं, ठीक है। तुरेग जो जनजाति होते हैं ये चरवाहे होते हैं, यानी पशुओं को चराते हैं, ठीक। वहीं बर्बर सहारा मरुभूमि में खेती करते हैं। तो मैच द फॉलोइंग में आ सकता है कि तुरेग क्या चरवाहे हैं या फिर खेतीहर हैं। तो तुरेग चरवाहे हैं यानी पशु को चराते हैं। वहीं जो बर्बर जनजाति है ये मरुस्थलीय क्षेत्रों में खेती करते हैं, ठीक है। अब इनके अतिरिक्त और भी जनजातियां जैसे हौसा, फुलानी, बम्बारा, ओलफ, ठीक है, ये सब भी हैं जो कि किसान और खेती का कार्य करते हैं, ठीक है। अब अफ्रीका के पूर्वी घास के मैदानों में मसाई जो कि केन्या में पाई जाती है, यहाँ की प्रमुख जनजाति है, ठीक है। अफ्रीका में लगभग तीन चौथाई जनसंख्या अश्वेतों की है, मतलब काले लोगों की है, ठीक है। अब बात करते हैं यूरोपीय लोगों ने यहाँ अपना उपनिवेश स्थापित किया और सारे महाद्वीप को अंध महाद्वीप घोषित कर दिया। तो प्रश्न ये बन सकता है कि अफ्रीका महाद्वीप को किसने अंध महाद्वीप घोषित किया? तो यूरोपियन के जो यूरोपियन लोग थे उन्होंने अफ्रीका महाद्वीप को अंध महाद्वीप घोषित किया था। ओके, अब हम लोग देखेंगे जनसंख्या के बारे में मोटा मोटी क्या है।
अगर जनसंख्या की बात करें तो मानव उत्पत्ति का केंद्र अफ्रीका महाद्वीप को माना जाता है। अगर प्राचीन काल से हम देखें तो मानव का उत्पत्ति का केंद्र अफ्रीका महाद्वीप था। अब अगर देखें कि अफ्रीका महाद्वीप में जनसंख्या का जो बसाव है वो किन क्षेत्रों में अधिक पाया जाता है, तो जो गिनी खाड़ी तट है और नील नदी का जो निचला घाटी है उसमें, पूर्वी अफ्रीका का पठारी भाग तथा मेडागास्कर में जनसंख्या घनत्व अधिक पाया जाता है। तो जनसंख्या का अधिक घनत्व वहाँ के क्लाइमेट के अकॉर्डिंग पाया जाता है। जहाँ मानव के रहने योग्य जलवायु पाया जाएगा उन्हीं क्षेत्रों में जनसंख्या का जो संकेंद्रण है वो अधिकांशतः पाया जाएगा। ठीक है, इसके अलावा दक्षिण अफ्रीका, जिम्बाब्वे, जायरे तथा भूमध्य सागरीय तटीय प्रदेशों में जनसंख्या अपेक्षाकृत अधिक है। ठीक है, जब हम जलवायु पढ़ा रहे थे तो उसमें बताए थे कि जो अफ्रीका महाद्वीप में भूमध्य सागरीय तट किस क्षेत्र में है, तो इन क्षेत्रों में अफ्रीका में ज़्यादा जनसंख्या देखने को मिलता है। ठीक है, और सबसे कम जनसंख्या कहाँ मिलेगा, तो स्वाभाविक सी बात है <clears throat> जहाँ मानव का रहने के लिए सूटेबल कंडीशन नहीं होगा तो कौन से क्षेत्र होगा, सहारा मरुस्थल, कालाहारी मरुस्थल और विषुवतीय जंगल में, जहाँ पर काफ़ी अधिक वर्षा होती है। ठीक है, लीबिया और अल्जीरिया के सहारा मरुस्थल में जनसंख्या घनत्व एक व्यक्ति प्रति वर्ग किलोमीटर से भी कम है। आप इमेजिन कीजिए कि जो लीबिया और अल्जीरिया का सहारा डेजर्ट है, इसमें एक वर्ग किलोमीटर में एक व्यक्ति से भी कम, कहीं-कहीं तो ना के बराबर पाया जाता है। ओके, अब हम लोग देखते हैं पश्चिमी Sahara, Mauritania, Libya, Botswana, Kalahari, Namibia के नामिब मरुस्थल में जनसंख्या बहुत ही विरल है, डिस्पर्स्ड पॉपुलेशन है। ओके, अब कैरो महाद्वीप अफ्रीका महाद्वीप का दूसरा सबसे बड़ा नगर है तथा प्रथम स्थान पर लागोस है। तो ये पूछा जा सकता है कि अफ्रीका महाद्वीप का सबसे बड़ा नगर कौन है, तो लागोस है, और सबसे दूसरा तो कैरो, पहला पर लागोस और दूसरा स्थान पर कैरो है। ठीक है, अब क्षेत्रफल के आधार पर अफ्रीका महाद्वीप के बड़े देश कौन-कौन से हैं, तो सबसे बड़ा देश अल्जीरिया है, कांगो है, सूडान है, लीबिया है और चाड है। ओके, अगर अल्जीरिया को देखिएगा तो लगभग तेईस दशमलव आठ एक लाख वर्ग किलोमीटर में ये फैला हुआ है, और उससे छोटा है कांगो जो कि तेईस दशमलव चार चार लाख वर्ग किलोमीटर क्षेत्र में फैला है।
सूडान अठारह दशमलव छः लाख वर्ग किलोमीटर में, वहीं लीबिया सत्रह दशमलव पाँच नौ और चाड जो है वो बारह दशमलव आठ चार लाख वर्ग किलोमीटर में फैला है। तो एक बार फिर से देख लीजिए, सबसे बड़ा क्षेत्रफल के आधार पर अल्जीरिया, फिर कांगो, फिर सूडान, लीबिया, then Chad. ये टॉप फाइव कंट्रीज है जो कि क्षेत्रफल के अनुसार अफ्रीका महाद्वीप में बड़े देश हैं। अब बात करते हैं जनसंख्या के आधार पर। तो जनसंख्या के आधार पर कौन-कौन से देश हैं जो बड़े हैं? तो जनसंख्या में सबसे ज़्यादा नाइजीरिया आ जाएगा, जो सोलह दशमलव दो चार करोड़ के आसपास यहाँ की जनसंख्या है। इथियोपिया जहाँ आठ दशमलव चार तीन करोड़ जनसंख्या है। तीसरे स्थान पर मिस्र का नाम आता है, जो आठ दशमलव दो करोड़ जनसंख्या के अपने आप में समाहित किए हुए हैं। Then जायरे, जो कि छः दशमलव सात सात करोड़ जनसंख्या यहाँ बसी है। और उसके बाद है अल्जीरिया। तो जनसंख्या के दृष्टिकोण से सबसे बड़ा नाइजीरिया, ठीक है, और क्षेत्रफल के दृष्टि से अल्जीरिया। तो कन्फ्यूज़न बिल्कुल नहीं होनी चाहिए कि क्षेत्रफल के आधार पर अल्जीरिया और जनसंख्या के आधार पर नाइजीरिया। ओके, I hope कि आपको क्लियर होगा। अब हम लोग बात करेंगे कांगो या जायरे के बारे में। तो कांगो और जायरे के बारे में हम लोग अगले सेशन में बात करेंगे। आज के लिए इतना ही। I hope कि आपको सेशन अच्छा लगा होगा और आपके लिए काफ़ी हेल्पफुल रहा होगा। वीडियो कैसा लगा ज़रूर आप कमेंट बॉक्स में हमें बताएं और हमें और मोटिवेट करें। अगर हमारे इस टेलीग्राम चैनल से नहीं जुड़े हैं तो आप डिस्क्रिप्शन बॉक्स में टेलीग्राम चैनल का लिंक दिया हुआ है, वहाँ से आप इस टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर सकते हैं, जहाँ क्विजेज आपको फ्री ऑफ कॉस्ट में प्रोवाइड करवाए जाते हैं और कुछ भी अपडेट होता है तो इसी टेलीग्राम चैनल में आपको दिया जाता है। वीडियो अच्छा लगा तो लाइक कीजिएगा, सब्सक्राइब कीजिएगा और अपने दोस्तों तक ज़रूर शेयर कीजिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट लेसन में, तब तक के लिए धन्यवाद।